अस्सलामुअलैकुम। बहुत टाइम के बाद मैं वीडियो बना रहा हूँ। उम्मीद है कि आप सब लोगों को मेरी वीडियो की वजह से कुछ न कुछ फ़ायदा मिले। आज मैं अपने वालनट यानी कि अखरोट की गुड़ाई कर रहा हूँ। जो इसकी वजह ये है कि आज अगर गुड़ाई की जाए तो आगे बर्फ़ पड़ेगी या बारिश लगेगी तो वो सारा इसमें जमा हो जाए। और आगे जो भी मैं खाद डालूं या गोबर डालूं, वो इस ट्रंच से बाहर ना निकले। इसकी, इसका फ़ायदा यही है ट्रंच बनाने का। देखें, ये मेरा एक छोटा सा ऑर्चिड है, बगीचा है अखरोटों का। देख सकते हैं, मैंने इनमें राउंड शेप में ट्रंच बनाए हुए हैं। अभी तीन चार, तीन एक तीन साल हो गए इस ऑर्चिड को लगाए हुए। माशाअल्लाह अच्छी ग्रोथ हुई है। ये देखें, इस पे मैंने ग्राफ्टिंग भी की, कर रखी है। ये देख सकते हैं, आगे भी है। ये देखें, मेरी वीडियो बनाने का मकसद ये है कि हमारे यहाँ जम्मू कश्मीर, ख़ास करके डोडा के लोग इस वीडियो को देखें और उनको भी थोड़ा इंटरेस्ट आए इस बारे में, क्योंकि यहाँ पे लोगों के पास बहुत सारी ज़मीनें हैं, लेकिन इस साइड किसी का इंटरेस्ट नहीं है। इंटरेस्ट है भी तो प्रॉपर नॉलेज नहीं है, जिसकी वजह से लोग ज़्यादातर मेहनत मक्की लगाने में और गेहूँ शेहूँ लगाने में लगाते हैं। अगर इतनी मेहनत इस पे की जाए तो ये देखें इतना सा टुकड़ा है, अगर इसमें वालनट बन जाए तो अच्छा खासा प्रॉफिट हो सकता है मक्कियों से और गेहूँ से ज़्यादा। थोड़ी सी मेहनत है स्टार्टिंग में, तो जब तैयार हो जाए तो फिर उतनी मेहनत नहीं है। उम्मीद करता हूँ कि सबको ये वीडियो पसंद आए और इसको शेयर करें, लाइक करें, ताकि दूसरी लोगों तक भी ये पहुँचे। शुक्रिया।